उत्रकंट में जनता खेले लोग तंद्र कमापर्वर यानि मद्दान का दौर शुरू हो चुका है हादा कि 8 एप्रिल से शुरू हुई या प्रक्रिया 85 वर्ष से अधिक और दिव्यांग मद्दाताओं के लिए है मद्दान टीमो द्वारा लगतार घर घर पहुचकर पोस्टल बैलेट से मद्दान करवाया चारा है इसको लेकर अब संयुक्त मुक्य निर्वाचन अधिकारी नमामी बंसल ने जानकारी दी है नमावी बंसल ने बताया कि पोस्टल बैलट में दो श्रेडी थी जिसमें सभी जनपद में पहली दिव्यांग जन और 85 से ज़ादा वर्ष के मदाताओं की होम वोटिंग की प्रक्रिया दो चर्णों में पूरी हो चुकी है उन्होंने बताया कि जो मदान करमचारी हैं जो पोस्टल बैलट के लिए योगे हैं वो सुवधा केंद्रमादयम से मदान कर रहे हैं नेरादून से बेरोचीफ अवनीश गुपता की रिपोर्ट देखे पोस्टल बैलट में दो कैटिगरीज थी एक तो जो हमारी होम वोटिंग की जा रही थी दिव्यांग जन और जो हमारे 85 वर्ष की आयू से अधिक के मदाता हैं उन सब की दो चर्णों में होम वोट की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है सभी जनपदों में और जो हमारे मदान कार्मिक जितने भी हमारे होम गार्ड्स, पुलिस परसनल, सेक्योरिटी ओफिसर्स, सीएप ये सारे जितने भी लोग हमारे मदान में लगेंगे उनमें से जो पोस्टल बैलट के लिए इलिजिबल हैं वो सभी फसिल्टेशन के इंद्रों के माध्यम से अपना मदान कर रहे हैं वो अभी सेकेंड ट्रेनिंग के दौरान भी प्रक्रिया चली है और अब क्यूंकि कुछ जनपदों में आज से थर्ड ट्रेनिंग शुरू हो गई है और कल से कुछ अन्य जनपदों में शुरू होगी तो वो प्रक्रिया थर्ड ट्रेनिंग के दौ करान भी चलीगी